नमस्कार मित्रों, जैसा कि दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय की बीएड प्रथम सेमेस्टर की परीक्षाएँ हो रही हैं तो आज हम लोग second paper knowledge and curriculum से संबंधित प्रश्नों पर विचार करेंगे। जो परीक्षा का पैटर्न है सीबीसीएस प्रणाली के अंतर्गत हो रहा है, जिसमें आपसे छः descriptive टाइप प्रश्न आ रहे हैं, उनमें से किन्हीं तीन प्रश्नों को करना है और 40 प्रश्न objective मोड में आ रहे हैं, उन्हें आपको चालीसों को करना है। तो जो ज्ञान और पाठ्यक्रम सेकंड पेपर है, इसके अंतर्गत इससे पहले जो फर्स्ट पेपर हुआ आंसर की मैं जारी किया हूँ, आप उसे अपना देख लें और उसे बाद में मिलाएं। सबसे पहले जो सेकंड पेपर है इसकी तैयारी खूब ज़ोरों से करें ताकि आप अच्छे अंकों से पास हों। तो आज हम लोग इसके पहले आदर्शवाद पर विचार किए थे, आज हम लोग प्रकृतिवाद पर विचार करते हैं कि प्रकृतिवाद से यदि descriptive प्रश्न आएगा इसको भी आप कर सकते हैं और objective भी कर सकते हैं। तो प्रकृतिवाद, जिसे अंग्रेजी में naturelism कहते हैं, प्रकृतिवाद की यह मान्यता है कि वास्तविक संसार ही भौतिक संसार है, यानी कि जो प्रकृतिवाद है यह मानता है कि जो वास्तविक संसार ही भौतिक संसार है, यानी कि जो दिखाई दे रहा है वही सत्य है, इसीलिए इसे प्रकृतिवादी कहा जाता है, दर्शन कहा जाता है। यह इसे भौतिकवादी दर्शन भी कहते हैं, क्योंकि जो दिखाई दे रहा है भौतिक चीज़ें ही दिखाई देती हैं। यह प्रकृतिवाद जो है आदर्शवाद का धुर विरोधी विचारधारा है। जहां आदर्शवाद आप पढ़े हैं, समझे हैं कि आदर्शवाद ऐसी विचारधारा है जो एक तरह से विचारों की दुनिया को प्रधानता देती है, आध्यात्मिकता को प्रधानता देती है। वहीं naturelism यानी कि प्रकृतिवाद यह वास्तविक संसार, भौतिक संसार को मान्यता देती है, इसीलिए इसे भौतिक दर्शन भी कहते हैं। और यह मानता है कि ये समस्त सृष्टि की रचना जो है वह प्रकृति के द्वारा ही हुई है, इसलिए इसे प्रकृतिवादी दर्शन के रूप में मान्यता मिली। आइए आगे देखते हैं, इसमें दिया हुआ है, जैसे प्रश्न पूछ देगा कि प्रकृतिवाद किसमें विचार रखता है, किसमें विश्वास रखता है, तो आप लिखेंगे कि यह प्रकृति में, भौतिक जगत में विश्वास रखने वाली विचारधारा है। और यहाँ पे कुछ परिभाषाएं आप विचार किया जाए, क्योंकि और जो चीज़ें हैं स्क्रीनशॉट लेकर descriptive के लिए आप देख सकते हैं। जैसे दिया है, दार्शनिक प्रवृत्ति प्रकृति की व्याख्या सामान्यतः इस रूप में करते हैं कि यानी कि जो प्रकृतिवादी दार्शनिक हैं वह प्रकृति की व्याख्या सामान्यतः इस प्रकार करते हैं कि प्रकृति सामान्य व स्वाभाविक रूप से विकसित होने वाली प्रक्रिया है। ब्रह्मांड की सभी वस्तुएं जिनकी रचना व निर्माण में मनुष्य का शून्य योगदान है, वही प्रकृति है। प्रकृतिवादी देखिए कह रहे हैं कि ब्रह्मांड की सभी वस्तुएं जिनकी रचना व निर्माण मनुष्य निर्माण में मनुष्य का शून्य योगदान है, यानी कि जो प्रकृति है उस प्रकृति के निर्माण में मानव का बहुत अधिक योगदान या मानव का कुछ भी योगदान नहीं है, वही प्रकृति है। इसके अतिरिक्त कुछ विचारक मानते हैं कि प्रकृति वह है जो सर्वत्र और सर्वदा विद्यमान है और इसकी गतिविधियां निश्चित व प्राकृतिक नियमों द्वारा संचालित व नियंत्रित होती हैं। प्रकृति के विभिन्न पदार्थ होते हैं जिनके संयोग से विभिन्न रचनाएं जन्म लेती हैं। जैसा कि प्रकृतिवादी विचारधारा का जनक रूसो को माना जाता है और रूसो प्रथम प्रकृतिवादी माना जाता है और रूसो ही वह व्यक्ति था जो प्रकृतिवाद को लेकर जगत यानी विश्व के समक्ष प्रस्तुत हुआ और रूसो बाल केंद्रित शिक्षा का प्रवर्तक है। यहाँ तक रूसो का जो कथन है, रूसो खुद कहता है कि बालक को प्रकृति की गोद में छोड़ दो और उसे नैसर्गिक गुणों को विकसित करने दो, शारीरिक पुष्टता को प्रदान प्राप्त करने दो। इस प्रकार प्रकृतिवाद के रूप में स्थापित करने में रूसो का महत्वपूर्ण योगदान है। तो आप लोग रूसो की शिक्षा से संबंधित यदि पुस्तक पूछे तो रूसो की शिक्षा से संबंधित जो पुस्तक है उसका नाम है एमिल। एमिल नामक पुस्तक लिखा है, एमिल नामक पुस्तक लिखा है उसने शिक्षा पर। और एमिल में दो प्रमुख पात्र हैं, एक लड़का पात्र है जिसका नाम एमिल है और जो लड़की है उसका नाम सोफिया है, और कहीं-कहीं सोफिया देता है या कहीं-कहीं सोफी देता है। तो आप लोग इसे भी तैयार कर लें। आइए कुछ विचार इसके प्रमुख प्रकृतिवादियों की परिभाषा देखें तो थॉमस एवं लैंग महोदय हैं, कहीं-कहीं थॉमस एवं लैंग महोदय देता है। तो थॉमस एवं लैंग के अनुसार प्रकृतिवाद आदर्शवाद के विपरीत मन को पदार्थ के अधीन मानता है और यह विश्वास करता है कि अंतिम वास्तविकता भौतिकता है, आध्यात्मिकता नहीं। इस परिभाषा को आप लोग तैयार रखेंगे क्योंकि परिभाषा पूछ देगा और पूछेगा किसकी परिभाषा है, तो आप लोग आसानी से कर लेंगे और descriptive प्रश्न में भी ये काम आएगा।
और दूसरी परिभाषा ब्राइस महोदय की है। ब्राइस महोदय ने लिखा है, प्रकृतिवाद एक प्रणाली है और जो कुछ आध्यात्मिक है उसका बहिष्कार ही उसकी प्रमुख विशेषता है। तो इस प्रकार ये ब्राइस महोदय की परिभाषा है, इसे भी आप देख लें। आइए आगे देखते हैं। जेम्स वार्ड के अनुसार इनकी बड़ी परिभाषा है, पूछने की संभावना कम है, लेकिन आप तैयार रखें descriptive के लिए कि प्रकृतिवाद वह सिद्धांत है जो प्रकृति को ईश्वर से अलग करता है, आत्मा को पदार्थ के अधीन मानता है और अपरिवर्तनशील नियमों को सर्वोच्च स्थान देता है। इनके अनुसार प्रकृति ही वास्तविकता है और जो अपने नियमों द्वारा संचालित होती है और उसी के द्वारा निर्धारित होती है। तो यह परिभाषा जेम्स वार्ड महोदय की है। अगर इनके परिभाषा पर विचार किया जाए तो हम यह देखते हैं कि जो इन्होंने कहा है कि प्रकृति का वह प्रकृतिवाद वह सिद्धांत है जो प्रकृति को ईश्वर से अलग करता है, आत्मा को पदार्थ के अधीन मानता है। यदि देखा जाए आत्मा को का कोई स्वरूप नहीं आज तक हो पाया है, उसको प्रमाणित नहीं किया जा सका है। अपने अनुसार धार्मिक ग्रंथों में और जगह बहुत सी बातें कही गई हैं, लेकिन कहीं न कहीं आत्मा जो स्वरूप प्राप्त करता है वो पदार्थ के अंदर आने पर ही, जैसे हमारी बॉडी है, हमारा शरीर है, इसमें आत्मा अगर है तभी आत्मा स्वरूप पा रही है, वैसे आत्मा को देखा नहीं जा सकता। यह विचारधारा जो प्रकृतिवाद है वह आत्मा को पदार्थ के अधीन करती है। अब आइए कुछ प्रमुख इसकी विशेषताओं को देखें। जैसा कि है प्रकृतिवाद की प्रमुख विशेषताएं हैं, तो पहली पहली जो प्रमुख विशेषता है प्रकृति ही वास्तविक है। इसके अंदर जो दिया हुआ है, आप प्रकृतिवाद को समय कम है, बहुत अधिक पढ़ने की जरूरत नहीं है, आप इसे देख लें। प्रकृति ही वास्तविकता है, यह प्रकृतिवाद की पहली प्रमुख विशेषता है। और हाकिंग महोदय के शब्दों में देखें कि प्रकृतिवाद इस बात को अस्वीकार करता है कि प्रकृति से परे, प्रकृति के पीछे या इसके अलावा अन्य कोई चीज़ अपना अस्तित्व रखती है, चाहे वह सांसारिक परिधि में हो या आध्यात्मिक परिधि में। तो हाकिंस की ये परिभाषा देख लीजिए आप लोग। और दूसरी प्रमुख विशेषता जो इसकी है, शरीर और मन में कोई अंतर नहीं है। ये शरीर और मन में कोई अंतर नहीं मानते। इस तरह से पूछ देगा कौन दार्शनिक विचारधारा शरीर और मन में कोई अंतर नहीं करती, चार ऑप्शन आपके सम्मुख रहेगा। तो यह जो है प्रकृतिवाद की है। और वैज्ञानिक ज्ञान पर बल। और अगला है मानव प्रकृति का ही अंग है। यह इसकी प्रमुख विशेषता है कि मानव प्रकृति का ही अंग है, प्रकृति में ही जन्म लेता है और प्रकृति में ही विलीन हो जाता है। और पांचवा है वैज्ञानिक विधि द्वारा ज्ञान प्राप्ति पर बल। अगला है ज्ञान प्राप्ति हेतु इंद्रियों की आवश्यकता, कि ज्ञान प्राप्ति के लिए इंद्रियों से ही हमें ज्ञान की प्राप्ति होगी। आइए सतवां दिया हुआ है प्रकृति ही वास्तविक सत्ता है, यानी कि प्रकृतिवादी है तो प्रकृति को मानना ही मानना है और मूल्य प्रकृति में ही निहित होते हैं। बहुत महत्वपूर्ण विशेषता है कि जो मूल्य की बात है यह वह कहते हैं प्रकृतिवादी कि यह भौतिक शरीर नहीं होती तो आत्मा या विचार कैसे पनपते। आत्मा और विचार तभी पनपेंगे जब वह शरीर में रहेंगे, यानी कि वह कहीं न कहीं भौतिक पदार्थ के रूप में हमारी बॉडी में रहेंगे तभी तो हमारे विचार आएंगे। तो प्रकृतिवाद आदर्शवाद का यहाँ विरोध करता है और यहाँ विजय भी कुछ कुछ निश्चित लगती है। क्यों? क्योंकि प्रकृतिवाद यह कहता है कि जो मूल्य हैं वह मूल्य तो मानव निर्मित हैं। अगर मूल्य मानव निर्मित हैं तो मानव अस्तित्व शरीर नहीं रहेगी तो मूल्य कहाँ रहेंगे। इसलिए इन्होंने मूल्य को प्रकृति में ही निहित माना है। और अगला इन्होंने विशेषता बताए हैं कि आत्मा और परमात्मा का कोई महत्व नहीं है। अब यह दर्शन का विषय आत्मा और परमात्मा का कोई महत्व नहीं है, ऐसी दार्शनिक विचारधारा है, जबकि दर्शन जो है यह इसी संबंध में अपनी व्याख्या करता है आत्मा परमात्मा के संबंध के बारे में तत्व मीमांसा के अंतर्गत। लेकिन प्रकृतिवादी आत्मा और परमात्मा का कोई महत्व नहीं दिया है और इन्होंने भौतिक सुख की प्राप्ति पर बल दिया है, व्यक्तिक स्वतंत्रता पर बल दिया है कि व्यक्तिक स्वतंत्रता होना चाहिए, क्योंकि मानव जो है यह प्रकृति की अनुपम रचना है, इसलिए व्यक्तिक स्वतंत्रता पर बल देते हैं। तो आप इसे तैयार करें, देखें। प्रकृतिवाद के रूप, प्रकृतिवाद के कई रूप हैं। इसके अगर मुख्य को देखें तो तीन रूप हैं। आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि प्रकृतिवाद के कितने रूप हैं, तो तीन रूप हैं। कौन-कौन? तो यहाँ देखें आप, पदार्थ विज्ञान का प्रकृतिवाद, फिर है जीव विज्ञान का प्रकृतिवाद और यंत्रवादी प्रकृतिवाद। यह तीन हैं, इसे आप देख लें, तैयार कर लें। और यहाँ पे इसकी व्याख्या दी हुई है। पदार्थ विज्ञान का प्रकृतिवाद क्या है, तो यह बाह्य प्राकृतिक नियमों का पालन करता है। यह इस बात पर बल देता है कि इस जगत में जो भी भौतिक रूप में विद्यमान है वही सत्य है। यह मानव की भावना, चेतना, अंतः प्रकृति, आत्मा आदि अमूर्त विचारों का कोई स्थान नहीं देता है। और यह भी विश्वास करता है कि वास्तविकता पदार्थ में निहित है, मानव को गौण स्थान दिया गया है। पदार्थ विज्ञान का प्रकृतिवाद जो है वह जो प्राकृतिक नियमों का बाहरी प्राकृतिक नियम है उस पर बल देता है और यह भावना, चेतना, अंत प्रकृति, आत्मा आदि अमूर्त विचारों को कोई स्थान नहीं देता। दूसरा जो है यंत्रवादी प्रकृतिवाद, यह विचारधारा मनुष्य को एक यंत्र मानती है। साथ ही यह मानती है कि संसार एक प्राणीहीन यंत्र है जो पदार्थ व गति से निर्मित है। इस विचारधारा ने मनोविज्ञान में व्यवहारवाद को जन्म दिया है। यहाँ से प्रश्न बन सकता है कि किस प्रकृतिवादी विचारधारा ने मनोविज्ञान में व्यवहारवाद को जन्म दिया, तो यंत्रवादी प्रकृतिवाद। और तीसरा है जी, जीवन विज्ञान या जीव विज्ञान का प्रकृतिवाद। इसके अंतर्गत यह मानव की उत्पत्ति की व्याख्या करती है और यह मानव को पशुओं से बहुत समानता मानती है। यह मानव अस्तित्व संबंध में दो विचार देती है। पहला, जीवन के लिए संघर्ष, बहुत ही महत्वपूर्ण है कि प्रकृतिवाद में जीव विज्ञानवादियों की विचारधारा का क्या योगदान है। तो इन्होंने दो प्रमुख विचार दिए हैं मानव के अस्तित्व के संबंध में। पहला है जीवन के लिए संघर्ष सिद्धांत और दूसरा है समर्थ के अस्तित्व का सिद्धांत। इसे आप देखें, जीवन में संघर्ष आते हैं, जो उस संघर्ष को में सफलता प्राप्त करता है वो आगे बढ़ता है। तो आप लोग भी जो सामने आपके संघर्ष या परीक्षा है इसे आप अच्छे तरीके से तैयार करके दें, अच्छे अंकों के साथ आप अपने लक्ष्य में सफल होंगे। आइए अब देखते हैं प्रकृतिवाद के अनुसार शिक्षा। तो प्रकृतिवादियों ने जो शिक्षा के क्षेत्र में क्रांतिकारी परिवर्तन किए, क्योंकि प्रकृतिवादी रटी रटाई चीज़ों में विश्वास नहीं रखते थे। यह कहते थे कि बालक को पिंजड़े में रख के और उसे शिक्षा देना यह उचित नहीं है, उन बलि बल्कि इन्हें स्वतंत्र कर दो, प्रकृति के गोद में रख दो, वह प्रकृति के गोद में रहकर वह सीख लेगा। इसी प्रकार एडम्स महोदय का यहाँ पे जो कथन है वो कहे हैं कि प्रकृतिवाद शैक्षिक सिद्धांतों को क्रियान्वित करना या किताबी ज्ञान प्रदान करने की कोई व्यवस्था नहीं है, वरन यह बालक के अनुकूल शिक्षा को ढालने की प्रक्रिया है जो बालक को कृत्रिम जीवन से प्राकृतिक जीवन की ओर ले जाती है। यानी कि एडम्स कहे हैं कि प्रकृतिवाद शैक्षिक सिद्धांतों को क्रियान्वित करना या किताबी ज्ञान प्रदान करना कोई व्यवस्था नहीं है। यानी कि जो यह रटी रटाई चीज़ें हैं जो बना दी गई हैं, किताबी चीज़ें रख दी गई हैं, अब जो किताब को लिखने वाला है उसकी विचारधारा कैसी है, वह अपनी विचारधारा को उसमें डाल के और वह किसी न किसी को पढ़ने के लिए जो दिया जाएगा तो वह उससे प्रभावित होगा और कहीं न कहीं वह जो प्रकृति के नियम है उसके अनुसार वह सीख नहीं सकता, इसीलिए वो कृत्रिम हो जाएगा और इसीलिए वह बालक को प्रकृति की ओर ले जाने की बात करते हैं। तो प्रकृति की ओर लौटो की बात करने वाला दर्शन कौन है? प्रकृतिवाद है। और इसके प्रवर्तक कौन है? रूसो हैं। और रूसो से क्वेश्चन ये भी पूछता है कि बालक का मस्तिष्क कोरी स्लेट है जिसे हर शिक्षक को पढ़ना चाहिए, यह किसने कहा? तो यह रूसो का है। आइए कुछ धारणाओं को देखें शिक्षा के संबंध में प्रकृतिवादियों ने जो धारणा दी है, यहाँ से प्रश्न बनेंगे ऑब्जेक्टिव जरूर, कि प्रकृति के अनुसार शिक्षा, बाल केंद्रित शिक्षा, बालक की खुशहाली पर बल, प्रकृति की ओर लौटो, पुस्तकीय ज्ञान का विरोध, इंद्रियों इंद्रियां ज्ञान प्राप्ति का मार्ग हैं, बालक की स्वतंत्रता पर बल और शिक्षा में मनोविज्ञान की लोकप्रियता। और अगला है बालक के विकास की विभिन्न अवस्थाओं की चर्चा जो करने वाला दर्शन है वह प्रकृतिवाद है। आइए अब प्रकृतिवाद के प्रमुख सिद्धांतों को देख लें। प्रकृतिवाद के सिद्धांत के संबंध में थॉमस और लेंग ने प्रकृतिवाद के निम्न सिद्धांत बताए हैं, इसे देख लें, तैयार करें। संसार एक बड़ी मशीन है, किस विचारधारा की का सिद्धांत है प्रमुख आदर प्रकृतिवाद का, आप ऐसे तैयार कर लेंगे। केवल विज्ञान ही ज्ञान देता है, यहाँ पे जो इन्होंने विज्ञान ही ज्ञान देता है, यहाँ पे थोड़ा इसकी आगे चल के अवहेलना की गई, क्योंकि विज्ञान ही ज्ञान नहीं देता। ज्ञान मानव मस्तिष्क और प्रकृति के दोनों के समन्वय से प्राप्त होता है। प्रश्न संख्या तीन है ज्ञान, प्रश्न सॉरी यह तीसरा सिद्धांत है, ज्ञान और सत्य का आधार इंद्रियों का अनुभव है, यानी प्रकृतिवाद ज्ञान और सत्य को इंद्रियों द्वारा जो अनुभव हम प्राप्त करते हैं उसको सत्य मानते हैं। चौथा सिद्धांत है प्रत्येक वस्तु प्रकृति में उत्पन्न होती है और उसी में विलीन हो जाती है। अगला इन्होंने कहा है वास्तविकता की व्याख्या केवल प्राकृतिक विज्ञानों द्वारा की जा सकती है। और छठा कहे हैं प्रकृति के नियम अपरिवर्तनीय हैं, यानी इन्होंने इस बात पर इस बात पर जोर दिया है कि प्रकृति के नियम अपरिवर्तनीय हैं। सातवां दिया हुआ है विकास की प्रक्रिया में मस्तिष्क एक घटना है, यह उच्च कोटि जीवों में विकसित नाड़ी मंडल का समूह है। तो कहीं ना कहीं यह विकास की प्रक्रिया मानते हैं मस्तिष्क का, और यह भी है कि मस्तिष्क विकसित होते हुए आदि मानव से लेकर यहाँ तक पहुँच चुका है। आगे इन्होंने अपने सिद्धांत के बारे में बताया है। आठवां जो है मनुष्य के सांसारिक जीवन की भौतिक दशाएं विज्ञान की खोजों और मशीनों के आविष्कार द्वारा बदल गई है। ये भी सत्य है, आप देख ही रहे हैं दिन प्रतिदिन जो आविष्कार प्रौद्योगिकियों का हो रहा है उससे जो हमारे जीवन है वह बदलते जा रहे हैं। प्रश्न संख्या सॉरी यहाँ पे नवा सिद्धांत है कि नैतिक मूल्य प्रवृत्ति जन्मजात अंतरात्मा परलोक व्यक्तिकता अमरता चमत्कार ईश्वर कृपा प्रार्थना भक्ति आदि भ्रम है। यानी कि प्रकृतिवाद ऐसा दार्शनिक विचारधारा है जो नैतिक मूल प्रवृत्ति जन्मजात अंतरात्मा लोक परलोक व्यक्तिकता अमरता चमत्कार ईश्वर कृपा प्रार्थना भक्ति आदि भ्रम है। तो इस सब की विरोध करने वाली बात जब आएगी नैतिकता का विचार का, तो प्रकृतिवाद, और अगर विचार की बात करने वाला अगर प्रश्न है तो आप तुरंत समझ लेंगे कि वह आपका आदर्शवाद है। अब आइए देखते हैं प्रकृतिवाद और शिक्षा के उद्देश्य। प्रकृतिवाद के शिक्षा के उद्देश्य के विभिन्न शाखाएं बनी हुई हैं, जो जो शाखाओं ने अपनी अपनी अनुसार शिक्षा के उद्देश्य निर्धारित किए हैं। तो प्रकृ पदार्थवादी प्रकृतिवादियों के अनुसार इन्होंने शिक्षा के क्षेत्र में कोई योगदान नहीं दिया, अतः कोई उद्देश्य नहीं है। यानी कि पदार्थवादी प्रकृतिवादियों के अनुसार शिक्षा के क्षेत्र में बहुत अधिक कार्य नहीं किया गया। जबकि दूसरा जो है यंत्रवादी प्रकृतिवादियों के अनुसार ये लोग कहते हैं कि शिक्षा का उद्देश्य है संबंध सहज क्रियाओं को उत्पन्न करना, जो आधुनिक जीवन के लिए उपयुक्त क्रिया और विचार की आदतें हैं। यानी कि हमारी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए जो सहज क्रियाएं हैं उन्हें उत्पन्न करना, जिससे कि हमारे सामने जो समस्या है उस समस्या को हम सॉल्व कर सकें। और तीसरी विचारधारा जो प्रकृतिवादियों की थी, जीव विज्ञानी प्रकृतिवादियों के अनुसार इनका मुख्य उद्देश्य है शिक्षा का मनुष्य के वर्तमान और भावी सुख को सुरक्षित करना। इन प्रकृतिवादियों की तीन विचारधाराएं प्रमुख हैं, देख लीजिए। जीव विज्ञानी प्रकृतिवाद की तीन धाराएं हैं, नौ डार्विनवाद, नौ लैमार्कवादी और सस्पेंसर। तो आइए नौ डार्विनवादी विचारधारा के अनुसार मनुष्य का विकास जीवन के निम्नतर स्तर से हुआ है। प्राणी को स्वयं को जीवित रखने के लिए निरंतर संघर्ष करना पड़ता है, अतः शिक्षा का उद्देश्य उसे जीवन संघर्ष के लिए तैयार करना ही है। यानी शिक्षा वह है जो भावी जीवन के प्रति, बालक के भावी जीवन में जो संघर्ष आएंगे उन संघर्ष को सही मतलब संघर्ष में विजय प्राप्त करने के लिए शिक्षा ऐसी हो कि उन्हें विजय प्राप्त करना, यानी संघर्ष में विजय प्राप्त करने योग्य बनाए। यह विचारधारा नौ डार्विनवादियों का है। और डार्विनवाद आप जानते ही हैं कि जो प्रकृति है वह चुनौती पेश करती है और उसमें जो सफल होता है वो आगे बढ़ता है, इस तरह की विचारधारा है। आइए जो इसकी नौ लैमार्कवाद है, इनके अनुसार ये भी जीवन को निम्नतर स्तर से मानव का विकास मानते हैं। ये भी कहते हैं, जैसा आप जानते हैं कि एक कोशिकीय जीवों का उत्पत्ति पृथ्वी पर हुआ और उसके बाद धीरे धीरे बहुकोशिकीय जीवों का उत्पन्न हुआ है। तो इस तरह से ये भी उसी में विश्वास रखते हैं और यह किंतु व्याख्या दूसरे ढंग से करते हैं। प्राणी में अपने आप को, अपनी आदतों को और अपने शारीरिक ढांचे को अपनी परिस्थितियों के अनुकूल बनाने की शक्ति होती है, इनकी मान्यता है। और सस्पेंसर की विचारधारा जो स्पेंसर महोदय की है, यह पांच उद्देश्य बताए हैं शिक्षा के। पहला है आत्मरक्षा, दूसरा है जीवन की मौलिक आवश्यकताओं की पूर्ति, तीसरा है संतति पालन, चौथा है सामाजिक एवं राजनैतिक संबंधों का निर्वहन, पांचवा है अवकाश का सदुपयोग। तो पूछ सकता है स्पेंसर ने शिक्षा के कितने उद्देश्य बताए हैं, तो पांच उद्देश्य बताए हैं। इन पांचों उद्देश्यों को आप देख लीजिए। आइए अब देखें आगे। चौथा, बर्नार्ड शॉ के अनुसार बर्नार्ड शॉ नौ लैमार्कवादियों में सियों से भी एक कदम आगे आते हैं। ये भी प्रकृतिवाद, नौ लैमार्कवादी जो प्रकृतिवाद की एक विचारधारा है, उसके, उससे भी एक कदम आगे बढ़ने वाले विद्वान हैं बर्नार्ड शॉ। और यह शिक्षा का उद्देश्य बताते हैं कि विकास की गति और प्रजातीय प्रगति को तेज करना है, यानी कि विकास की गति और प्रजातीय प्रगति को तेज करना किसने शिक्षा के उद्देश्य निर्धारित किए, तो बर्नार्ड शॉ के अनुसार। नन की विचारधारा, नन आदर्शवादी हैं। देखिए यहाँ पे नन आदर्शवादी हैं, किंतु उनके शिक्षा के उद्देश्यों पर जीवन जीवन विज्ञानवादी यानी कि जीव विज्ञानवादी प्रकृतिवादी की जो शाखा है और प्रकृतिवादी दोनों विचारधाराओं और दृष्टिकोण से विचार किया गया है। यानी नन है आदर्शवादी, लेकिन शिक्षा के उद्देश्यों को निर्धारित करते समय यह कहीं न कहीं प्रकृतिवादी होते हैं। अगला है रूसो के अनुसार, रूसो ने बताया है शिक्षा का उद्देश्य कि बालकों के अंतर्निहित प्रकृति स्वभाव की रक्षा करना, वह मानव को प्राकृतिक जीवन व्यतीत करने योग्य बनाने पर बल देता है। और रूसो आगे कहता है कि शिक्षा के उद्देश्यों की व्याख्या इस प्रकार किया जा सकता है कि उचित सहज संबद्ध क्रियाओं का निर्माण करना बालकों में, मूल प्रवृत्तियों का शोधन व मार्गांतरीकरण व शोधन करना, जीवन संघर्ष की तैयारी और वातावरण के अनुकूलन की क्षमता, आत्मसंरक्षण एवं आत्मसंतोष की प्राप्ति, बालक को प्राकृतिक जीवन व्यतीत करने हेतु तैयार करना, बालक की प्राकृतिक शक्तियों का विकास, प्रजातीय प्रगति की प्राप्ति, वैयक्तिक स्वतंत्रता का विकास। तो यह रूसो के अनुसार शिक्षा के उद्देश्य हैं। आप इसे तैयार रखिएगा। और एक और रूसो से क्वेश्चन बनता है ऑब्जेक्टिव में कि निषेधात्मक शिक्षा के जनक कौन हैं।
निषेधात्मक शिक्षा के जनक हैं आपके रूसो, यहाँ से भी आप तैयार रखिएगा निषेधात्मक शिक्षा। आइए प्रकृतिवाद के पाठ्यक्रम पर बात करते हैं। तो प्रकृतिवादियों ने बालक के लिए जो पाठ्यक्रम का आधार माना है उसमें सबसे पहले बाल केंद्रित शिक्षा की बात करते हैं और पाठ्यक्रम निर्माण करने में कहते हैं कि पाठ्यक्रम का निर्माण ऐसा होना चाहिए जो बालक की रुचियों, योग्यताओं और स्वाभाविक क्रियाओं के अनुसार होना चाहिए। सभी प्रकृतिवादियों ने अपने अपने अनुसार पाठ्यक्रम बनाया है। कमेनियस ने जो था वह किसी विशेष बल नहीं दिया, बल्कि वह सभी विषयों, वह किसी खास विषय पर नहीं बल दिए हैं। कमेनियस महोदय यह सभी विषयों की शिक्षा पर बल देते हैं, जबकि रस्क ने अनुसार, रस्क ने कमेसियस के विषय में बताए हैं कि कमेनियस का उद्देश्य था सब मनुष्यों को सब विषयों का पढ़ना था, वह सब विषयों में से कुछ का चुनना आवश्यक नहीं समझता, क्योंकि वह यह सोचता था कि अगर एक चीज़ जान जाएं और दूसरी न जाने तो हम अंधेरे में तीर चलाने की तरह हो जाएंगे। जैसे रेड कलर का चश्मा लगाने के बाद हमें दुनिया लाल दिखाई देने लगती है, ग्रीन कलर का लगाने के बाद ग्रीन दिखाई देने लगती है, तो वह सभी की बातें करता है। और स्पेंसर जो महोदय ने पाठ्यक्रम रखा है वह अपने शिक्षा के स्पेंसर के अनुसार पांच उद्देश्य हैं और उन पांच उद्देश्यों की पूर्ति के लिए पाठ्यक्रम में उन्होंने बताया है, जिसमें है, देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, तैयार रखिएगा, यहाँ से प्रश्न बनेगा। जैसे पहला उद्देश्य इन्होंने रखा है आत्मरक्षा, तो आत्मरक्षा के लिए बालक को कैसी शिक्षा देनी पड़ेगी, तो शारीरिक शिक्षा देनी पड़ेगी, यानी शरीर विज्ञान की आवश्यकता होगी, इन्होंने पाठ्यक्रम में रखा। दूसरी उन्होंने बताया था अपना मौलिक आवश्यकता पूर्ति, तो मौलिक आवश्यकता पूर्ति यानी कि हमें जो मान लीजिए कुछ लेना है देना है, इस तरह से चीज़ें क्रय करना है विक्रय करना है, तो गणित की गणित को शामिल किए, भौतिक को शामिल किए, रसायन शास्त्र जीव विज्ञान को शामिल किए। और तीसरा जो इसमें पूर्ति एवं संतति पालन भी है, तो संतति पालन मतलब शरीर विज्ञान और मनोविज्ञान चाहिए, क्योंकि शरीर विज्ञान जानने से स्वस्थ संतान उत्पन्न होगी और उसके मनोविज्ञान अगर पाठ्यक्रम में है तो उसके मन के अनुरूप उसके रुचियों को जानने में सहायता मिलेगी। और अगला इन्होंने जो बताया था कि सामाजिक और राजनैतिक संबंधों का निर्वहन, तो सामाजिक और राजनैतिक संबंधों का निर्वहन के लिए सामाजिक अध्ययन के सभी विषयों पर को रखा है स्पेंसर महोदय ने। और अवकाश का सदुपयोग के लिए मनोविज्ञान, भौतिक साहित्य, संगीत, ललित कला पाठ्यक्रम में रखा है। उसी प्रकार रूसो ने जो अपना पाठ्यक्रम का विभाजन किया है उसमें प्रकृति उसने कहा है कि शैशवावस्था में वह पूरा बालक के अवस्थाओं के बारे में जिक्र किया है रूसो, और बोला कि शैशवावस्था जो पहली अवस्था है उस अवस्था में, और शैशवावस्था को सीखने का आदर्श काल भी कहा गया है। यहाँ से भी प्रश्न पूछा जाता है किस अवस्था को सीखने की आदर्श अवस्था कहा गया है, तो शैशवावस्था को। और उसने शैशवावस्था में बोला कि प्रकृति को, प्रकृति की गोद ही बालक का वास्तविक पाठ्यक्रम हो, यानी शैशवावस्था में बालक प्रकृति की गोद में ही सीखना चाहिए, रहना चाहिए। और दूसरा जो अवस्था है बाल विकास की, बाल्यावस्था, इस पे उसने ज्ञानेंद्रियों के विकास पर बल दिया, पुस्तकी ज्ञान का विरोध किया, पाठ्यक्रम में तैरना, खेलना, दौड़ना, कूदना आदि सम्मिलित किया, जिससे कि बालक बाल्यावस्था में उसकी शरीर पुष्ट हो सके। और तीसरी अवस्था जो किशोरावस्था है, किशोरावस्था के पाठ्यक्रम में उसने बनाया, बताया है कि पाठ्यक्रम द्वारा जिज्ञासा प्रवृत्ति को शांत किया जाए, यानी किशोर के अंदर जो जिज्ञासा है उसको शांत किया जाए, ऐसे पाठ्यक्रम रखा जाए। पाठ्यक्रम में प्राकृतिक विज्ञानों का अध्ययन निहित किया जाए, यानी शामिल किया जाए। और आगे बोल कहता है रूसो कि पाठ्यक्रम में भाषा, गणित, साहित्य, संगीत और हस्तकला को भी रखा जाए, जिससे कि सामाजिक विकास भी तीव्र गति से हो, सही से हो। और चौथा, सामाजिक विषय के अध्ययन द्वारा बालकों में सामाजिक भावना का विकास किया जाए। अग, अगला बताया, नैतिक शिक्षा द्वारा बालक को संवेग पर नियंत्रण रखना चाहिए। प्रकृतिवादी पाठ्यक्रम की सबसे बड़ी कमी क्या है? यह है कि पाठ्यक्रम विज्ञान केंद्रित है तथा इसमें सामाजिक एवं सांस्कृतिक पाठ्यक्रम की उपेक्षा की गई है। तो यदि यह पूछे कि प्रकृतिवाद की प्रकृतिवादी पाठ्यक्रम की सबसे कमजोर कड़ी क्या है, तो वह है कि वह सामाजिक और सांस्कृतिक पाठ्यक्रम की अवहेलना करता है। ठीक, और यह पूछे कि प्रकृतिवादी पाठ्यक्रम में किसको प्रमुखता देते हैं, तो विज्ञान को प्रमुखता देते हैं। तो यहाँ से भी प्रश्न ऑब्जेक्टिव भी बन सकता है। अब देखते हैं प्रकृतिवाद और शिक्षण विधियाँ। तो प्रकृतिवादी जो शिक्षण विधियाँ हैं वह अनुभव द्वारा सीखने पर आधारित हैं। ये रटने और निष्क्रिय अभ्यास का विरोध करते हैं। यह कहते हैं अनुभव द्वारा सीखें, यदि अनुभव होगा। उसी तरह से अगर बच्चे से कहा जाए कि मोमबत्ती को न छुओ तो बच्चा नहीं समझता है, उसको नहीं एहसास होता है, लेकिन जैसे ही वह मोमबत्ती को छू देता है जल जाता है। उसके बाद उसे कहिए कि छूने के लिए उसे आप प्रोत्साहन भी देंगे तो भी वह उसे छूने का छुएगा नहीं, क्योंकि उसे अनुभव द्वारा सीख मिल गई है। तो जो ऐसी सीख है अनुभव द्वारा, इसे प्रकृतिवादियों ने प्रमुखता दी है। और इस विषय पर रूसो सलाह है प्रकृतिवादियों की शिक्षा, शिक्षण विधियों पे उसने कहा है, अपने छात्रों को मौखिक पाठ मत पढ़ाओ, उसे केवल अनुभव से सीखने दो। जब भी संभव हो आप कार्य द्वारा पढ़ाएँ और शब्दों का सहारा तभी लें जब कार्य करना संभव न हो, यानी कि वह करके सीखने पर बल देता है प्रकृतिवादी। आइए प्रकृतिवाद के अनुरूप शिक्षा क्या है, तो वह भावी जीवन की तैयारी पहले बता ही चुके हैं कि प्रकृति के अनुरूप बालक के रुचि के अनुसार शिक्षा देना, शिक्षा आनंद प्रदायिनी है, यानी कि शिक्षा से हम सीख लेते हैं, आगे बढ़ते हैं तो आनंद प्राप्ति होती है। इसी तरह से थॉर्नडाइक महोदय ने जो शिक्षण विधि में प्रेरणा का सिद्धांत, प्रभाव का सिद्धांत, तत्परता का सिद्धांत जो मुख्य नियम है वह कहीं न कहीं प्रकृतिवाद से ही संबंधित है। आइए अगला, उन्होंने स्वचालित आत्म क्रिया, सस्पेंसर महोदय का विचार था कि बालक किसी अन्य के प्रयासों से नहीं अपितु स्वयं के प्रयासों से सीखता है और स्वयं के प्रयास द्वारा अर्जित ज्ञान ही वास्तविक एवं चिरस्थायी होता है। ये भी बात सत्य ही है। और अगला जो है वह है शिक्षण विधि के संबंध में कि शिक्षा में शारीरिक व मानसिक विकास का संतुलन होना चाहिए। शिक्षण विधि यह विचार ध्यान में रखते हुए अपनानी चाहिए कि बालक के व्यक्तित्व के दोनों प्रमुख पक्षों का समान रूप से विकास करना है, किसी की भी उपेक्षा नहीं की जा सकती है, यानी कि शारीरिक और मानसिक दोनों में संतुलन हो तभी मानव अच्छे कार्यों को कर सकता है। और नकारात्मक शिक्षा, इसे ही निषेधात्मक शिक्षा के नाम से जाना जाता है। उसने कहा है प्रकृतिवादियों की विचारधारा है, रूसो की निषेधात्मक शिक्षा है, और इसका आशय है कि शिक्षा में हमें सत्यता और पुण्य का पाठ नहीं पढ़ाएं, वरन हमें असत्यता और पाप से दूर रहना सिखाएं। अर्थात नकारात्मक शिक्षा गुण आरोपित नहीं करती वरन अवगुणों से बचाती है। आगे शिक्षण विधि आज्ञात्मक हो, इस संदर्भ में प्रकृतिवादियों ने जिस विधि की खोज की उसे ह्यूरिस्टिक विधि कही। यहाँ से मोस्ट इंपॉर्टेंट या पूछना ही पूछना है प्रश्न कि ह्यूरिस्टिक विधि किस दार्शनिक विचारधारा की है, तो वह है प्रकृतिवाद की। तो यहाँ से प्रश्न पूछेगा। और इसी प्रकार इन लोगों ने जो प्रकृतिवादी सिद्धांतों के अनेक शिक्षण पद्धतियों को जन्म दिया है, जैसे डाल्टन, मॉन्टेसरी पद्धति, ह्यूरिस्टिक पद्धति, निरीक्षण पद्धति और खेल पद्धति, यह सब प्रकृतिवादियों की देन है। आप इसे तैयार कर लें, यहाँ से प्रश्न पूछना ही पूछना है। प्रकृतिवाद में शिक्षक की संकल्पना नगण्य है। यह शिक्षक का स्थान विलक्षण मानते हैं और कहते हैं प्रकृतिवादी कि बालक स्वयं का शिक्षक है। वे बालक की शिक्षा में शिक्षक को किसी प्रकार हस्तक्षेप की आज्ञा नहीं देते। इस संदर्भ में रॉस महोदय ने लिखा है शिक्षक के विषय में, प्रकृतिवादी शिक्षक के विषय में, यदि शिक्षक का कोई स्थान है तो पर्दे के पीछे है, वह बालक के विकास का निरीक्षण करने वाला है, न कि उसको सूचनाओं, विचारों आदर्शों और इच्छा शक्ति को देने वाला या उसके चरित्र का निर्माण करने वाला। बालक इन बातों को स्वयं ही कर लेगा। शिक्षा उसकी रुचियों और प्रेरणाओं का स्वतंत्र विकास है, न कि इसके लिए शिक्षक द्वारा किया कृत्रिम प्रयास। तो प्रकृतिवादी शिक्षक के महत्व को नगण्य मानते हैं और प्रकृतिवादी और छात्र के संबंध में उनकी जो संकल्पना है वह बाल केंद्रित शिक्षा पर बल देते हैं। वे बाल केंद्रित शिक्षा पर बल देते हैं, वह बालक की रुचियों को स्थान देते हैं। तो बाल केंद्रित शिक्षा के जनक के रूप में प्रकृतिवादियों का महत्वपूर्ण योगदान है। जैसा कि रूसो का कथन है, अनुशासन के संबंध में प्रकृतिवादी और अनुशासन पे देखें तो प्रकृतिवाद और अनुशासन संकल्पना जो दिया है प्रकृतिवादियों ने, वह बाह्य शक्ति आधारित अनुशासन का विरोध करते हैं। उनके अनुसार अनुशासन का रूप मुक्त्यात्मक अनुशासन का होना चाहिए। जैसा कि रूसो का कथन है, बालक को कभी दंड नहीं देना चाहिए, बालक को कभी दंड नहीं देना चाहिए। स्वतंत्रता न की शक्ति सबसे अच्छी चीज है। यहाँ से भी प्रश्न बनेगा, आप इसे तैयार रखें कि यह किसका कथन है कि बालक को कभी दंड नहीं देना चाहिए, स्वतंत्रता न की शक्ति सबसे अच्छी चीज है। तो यह रूसो का कथन है। और यदि वे किसी प्रकार के अनुशासन की बात करते हैं प्रकृतिवादी, तो वह है प्राकृतिक परिणामों द्वारा अनुशासन। रूसो के अनुसार, रूसो कहता है अनुशासन सदैव बालकों की गलतियों के प्राकृतिक परिणामों द्वारा होना चाहिए। यानी कि बालक गलती करेगा, यदि उसे कहा मना किया जा रहा है कि ये ना करो ना करो, वह करता है तो उसे चोट लगती है, समस्या तो उसे लग जाएगा, उसके बाद वह अनुशासित हो जाएगा। इस तरह की बात करते हैं। लेकिन कभी-कभी हमेशा ये सही नहीं है। यदि बालक नदी में जा रहा है गहरे, उसमें अगर उसे छोड़ दिया जाए तो उसमें डूब जाएगी, उसकी मृत्यु हो जाएगी। यहाँ पे थोड़ा प्रकृतिवादियों की नकारात्मकता दिखाई देती है। आइए अब उसके प्रकृतिवाद एवं विद्यालय की संकल्पना के संबंध में थोड़ा देख लें, क्योंकि वीडियो लंबी होती जा रही है। तो हम लोग जल्द से जल्द प्रयास है कि आपके समक्ष पूरा कंटेंट घूम जाए कि आप देख लें जो आपको महत्वपूर्ण लगे आप भी, क्योंकि आप भी एक विशिष्ट हैं, यूनिक व्यक्ति हैं। आप लोग भी प्रकृ-, प्रकृति में उत्पन्न सभी व्यक्ति, सभी जीव अपने आप में कोई न कोई विशेषता है। तो आप लोगों को भी जो लगता है कि यह परीक्षा के दृष्टिकोण से आ सकता है, आप उसे भी तैयार करें और हम लोगों का प्रयास चल ही रहा है। तो प्रकृतिवाद एवं विद्यालय के संबंध में जो है वह विद्यालय की कृत्रिम कठोर एवं दृढ़ बंधनों वाली संस्था के रूप में नहीं चाहते। वह कृत्रिमता को एकदम पसंद नहीं करते। वे चाहते थे कि विद्यालय का वातावरण स्वतंत्र संगठन था, स्वतंत्र संगठन के रूप में होना चाहिए, जिसमें बालक किसी प्रकार भय रहित होकर अपने नैसर्गिक गुणों को विकसित कर सके। वे स्वशासन का समर्थन करते हैं। प्रकृतिवादी विचारधारा का आधुनिक विद्यालयों पर इतना प्रभाव पड़ा है कि इंग्लैंड के लगभग सभी प्रसिद्ध पब्लिक स्कूलों में स्वशासन पद्धति प्रचलित है। प्रकृतिवाद का मूल्यांकन कर लिया जाए तो इसके गुण को देख लिया जाए। व्यवहारवाद का जन्म प्रकृतिवाद से माना जाता है। यहाँ से ऑब्जेक्टिव में भी काम आ सकता है आपसे कि व्यवहारवाद का जन्म किस दार्शनिक विचारधारा से मानी गई है, तो प्रकृतिवाद से। आधुनिक शिक्षा मनोविज्ञान और समाजशास्त्र प्रकृतिवादी हैं, यानी कि जो आधुनिक शिक्षा मनोविज्ञान है जिसे व्यवहार का विज्ञान के रूप में जाना जाता है, और समाजशास्त्र जो समाज का विज्ञान है प्रकृतिवाद से ही संबंधित है। प्रश्न संख्या तीन है, प्रकृतिवाद ने शिक्षा को वैज्ञानिक और जैविकी दृष्टिकोण दिए हैं, तो प्रकृतिवाद ने वाकई में शिक्षा को वैज्ञानिक और जैविकी दृष्टि प्रदान किए हैं। और पांचवा है, समाज और समाजशास्त्र के वैज्ञानिक अध्ययन का जन्म भी प्रकृतिवाद से हुआ है। पांचवा गुण, प्रकृतिवाद ने शिक्षा और ज्ञान की सभी शाखाओं पर गहरा प्रभाव डाला है। शिक्षा मनोविज्ञान मनोविज्ञान की प्रगति पूर्ण रूप से निरीक्षणात्मक और वस्तुपरक विधियों पर निर्भर है। इस सिद्धांत का जन्म प्रकृतिवाद से ही हुआ है। अब यहाँ मूल्यांकन हो गया। अगर इसके दोषों में थोड़ा तो मैं बताया हूँ कि अनुशासन में यह कभी-कभी इतना अधिक स्वतंत्रता देने की बात करते हैं कि वहाँ पे मानवता का ह्रास होना शुरू हो जाता है। और दूसरा यह है कि शिक्षकों का ये स्थान एकदम नगण्य मानते हैं। और इस प्रकार प्रकृतिवाद से जहाँ तक हो सका मैं प्रयास किया, आप लोग इसे और देख लें और बुक को भी पढ़ लें जिससे आपकी तैयारी और हो जाए। इसी के साथ इससे पहले भी मैं जो ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न बनाया हूँ उसको आप लोग रिवीजन करते रहें और इसे देख कर समझते रहें। समय कम है तो अब इतना ही। इसके बाद अगला प्रयोजनवाद और आपका बचा यथार्थवाद उस पर डिस्कस हो जाएगा, कुछ भारतीय वेदांत पे बात होगी। तो आज इतना ही, इसके बाद अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।